मैं हूं ऐश्वर्या कपूर और आप देख रहे हैं Republic भारत। मेरे साथ आज हैं उत्तर प्रदेश के उप मुख्यमंत्री Keshav Prasad Maurya जी, लेकिन सिर्फ एक उप मुख्यमंत्री के तौर पे नहीं, एक राम भक्त के तौर पे और एक कार सेवक के तौर पे। जब मेरी आपसे बात हो रही थी केशव जी, तो आपने कहा कि इस पूरी मूवमेंट को, जिसको कि भारत के लोग, सिर्फ अयोध्या के नहीं, उत्तर प्रदेश के नहीं, भारत के लोग कोई पांच, दस, पंद्रह, बीस, पच्चीस वर्ष से नहीं, पीढ़ी दर पीढ़ी, कई परिवार, हजारों परिवार, पीढ़ी दर पीढ़ी, मतलब जनरेशन आफ्टर जनरेशन इस समय का, इस तारीख का इंतजार कर रहे थे। अब जब ये हो रहा है तो आपको कैसा लगता है? मैं एक नेता के तौर पे नहीं, एक व्यक्ति के तौर पे।
देखिए, एक राम भक्त के तौर पे ही मैं बता रहा हूँ, मेरे लिए भी यह अलौकिक, अद्भुत और आध्यात्मिक क्षण है।
जी।
आज जब मैंने भगवान श्री ram lalla को अपने जन्म स्थान पर, अभी प्राण प्रतिष्ठा का जो मुख्य कार्यक्रम है वो बाकी है, बाईस जनवरी को होगा, लेकिन जब देख रहा था रोमांच से भर गया, कल्पना से परे जैसे कुछ हो कि जैसे कोई रात में स्वप्न देखो और वह स्वप्न सच हो जाए, वैसा ही दृश्य आज महसूस हो रहा है। और मेरे लिए ही नहीं, मेरे जैसे करोड़ों राम भक्तों के लिए, हजारों बार लोगों ने ram lalla के जन्मस्थान को मुक्त कराने के लिए लड़ाइयाँ लड़ी। इतिहास के पन्ने में जो दर्ज है उतना ही नहीं है, बहुत कुछ है जो नहीं दर्ज है, लेकिन राम के भक्तों ने ram lalla की जन्मभूमि पर ram lalla का भव्य मंदिर बनाने की लड़ाई को कभी खत्म नहीं किया। पांच शताब्दी से इस लड़ाई को लड़ रहे हैं और आज जो अद्भुत और अलौकिक क्षण देखने को मिला है, मैं बिना संकोच इस बात को कहता हूं, बहुत संघर्ष हुए, बहुत आंदोलन हुए, परिणाम नहीं मिला था। उन्नीस सौ तिरानवे से, उन्नीस सौ तिरासी से, उन्नीस सौ तिरासी से और बाईस जनवरी दो हज़ार चौबीस तक का जो पूरा संघर्ष है उसको मैं देख रहा हूं। लेकिन छह दिसंबर बानवे के पहले का संघर्ष और छह दिसंबर बानवे के बाद का परिणाम, यह भारत के वर्तमान प्रधानमंत्री, एक राष्ट्रभक्त प्रधानमंत्री, राम भक्त प्रधानमंत्री, भारतवासियों की, राम भक्तों की भावनाओं को समझने वाले प्रधानमंत्री माननीय नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में अगर हमारी सरकार नहीं बनती देश में, तो शायद पता नहीं कितने शताब्दियों तक कभी और इंतजार करना पड़ता। यह देश की जनता का भी धन्यवाद है कि उन्होंने एक ऐसा देश को प्रधानमंत्री देने का काम किया जिन्होंने ram lalla का भव्य मंदिर बनाने का मार्ग प्रशस्त करने में बहुत निर्णायक भूमिका अदा कर दी। हम, मैं व्यक्तिगत राम भक्त के तौर पर, उप मुख्यमंत्री के नाते नहीं, मैं बहुत एक कारसेवक के रूप में मैं इसके लिए बहुत आभार प्रकट करता हूँ।
आपके पहले जवाब में मेरे अगले दस सवाल हैं। आपने पहला शब्द का इस्तेमाल किया अलौकिक, आध्यात्मिक इस्तेमाल करने के लिए, बोलने के लिए बहुत अच्छा लगता है, लेकिन आप ही के विधानसभा के कई साथी, आप सांसद भी रहे हैं, तो राजनेता इस पे भी राजनीति करने से चूक नहीं रहे। मैं कोई कल के एक कांग्रेस के नेता या आज अभी मैं आया हूं, अभी एक कांग्रेस के नेता या शिवपाल ने क्या कह दिया, ये सब नहीं। आप ने कहा कि मैं एक राम सेवक के तौर पे कह रहा हूं, राम भक्त के तौर पे कह रहा हूं, कार सेवक के तौर पे, लेकिन आप प्रदेश के उप मुख्यमंत्री भी हैं केशव जी। जब इस तरह की राजनीति होते देखते हैं ram mandir पे, ram lalla पे, जनता में नहीं है, जनता में जो आपने भावना बोली, जिन शब्दों का आपने इस्तेमाल किया, उससे कई ज्यादा है मैं कहूंगा, क्योंकि जो दिल्ली से या बंबई से कोई आता है ना, तो जब वो प्लेन उड़ता है मतलब अयोध्या जी के लिए, तब जय श्री राम से होता है, और जब अयोध्या में लैंड करता है तब जय श्री राम, और जब एयरपोर्ट से बाहर निकलते हैं तब समझ आता है कि रियली असलियत में जनता में क्या फील है। लेकिन राजनेताओं को क्या हो गया, उनको समझ नहीं आ रहा।
देखिए, जाकी रही भावना जैसी, प्रभु मूरत देखी तिन तैसी, और जाको प्रभु दारुण दुख दीना, ताकि मति पहले हर लीना। तो मैं दोनों प्रकार से इसको कह सकता हूं। या तो कुछ लोग इस भाव से भगवान श्री ram lalla के मंदिर को देख रहे हैं कि जिसमें वोट बैंक तलाशने की कोशिश करते हैं, कोई वोटों का ध्रुवीकरण करने की कोशिश करते हैं। और दूसरा दृष्टिकोण मैं यह मानता हूं कि कुछ लोगों की बुद्धि इसलिए भी फिर गई है कि जो रामद्रोही होते हैं उनकी बुद्धि भगवान स्वयं हर लेते हैं, तो कुछ लोगों की बुद्धि को भगवान ने हर लिया है। फिर भी मैं भगवान के चरणों में प्रार्थना करूंगा कि ऐसे लोगों को भी सद्बुद्धि दें, क्योंकि भगवान श्री ram lalla का भव्य मंदिर यह राजनीति का अखाड़ा नहीं है, ये आस्था, श्रद्धा और विश्वास का प्रतीक है। लोगों को मालूम नहीं है, केवल अयोध्या का अच्छा और निमंत्रण पत्र की ram lalla का मंदिर बन जाएगा, 22 तारीख के बाद आप आइएगा। ऐसी अनेक घटनाएं हैं जो अक्षत वितरण करने के लिए जा रहे हैं, उनके चरणों में साष्टांग लोग लेट जा रहे हैं, झरझर झर आंसू बह रहे हैं। ram lalla के लिए क्या रोमांच है पूरे समाज के अंदर, जिन्हें इसका एहसास नहीं है, मैं तो यही कहूंगा कि उनको इसका एहसास हो जाए।
आपने कहा केशव जी 500 बरस, 500 बरस से लोग ये जद्दोजहद में हैं, इसमें लड़ रहे हैं, पीढ़ियां खप गई लोगों की। कई लोग ऐसे मिले कि वो कह रहे जी मेरे दादा, किसी ने बोला कि चार चार पुश्तें, है ना, 40 साल से 41 साल से तो आप भी देख रहे हैं, आप भी इसका भाग हैं। अशोक सिंघल जी, कल्याण जी, कई लोगों का नाम आता है कि उन्होंने क्या क्या, कैसे कैसे, कब कब क्या किया। अब जब आप इसके साक्षी बनेंगे, ram lalla का जो भव्य मंदिर 22 तारीख को बनने जा रहा है, आपको कैसा फील होता है, महसूस होता है?
देखिए, मेरी फीलिंग शब्दों में व्यक्त करना संभव नहीं होता है, लेकिन मेरे लिए ही नहीं, मेरे जैसे कोटि-कोटि राम भक्तों के लिए मैंने कहा ये अलौकिक, अद्भुत और आध्यात्मिक क्षण है।
ram lalla को ram lalla जन्मभूमि में उस स्थान पर जो मान्यता के अनुसार जहां ram lalla का जन्म हुआ था वहां विराजमान होना ये असंभव था। इसे संभव करने का काम श्वेत वस्त्रधारी संत और श्री राम जन्मभूमि आंदोलन के सेनापति पूज्य अशोक सिंघल जी, जो अब सशरीर यहाँ पर उपलब्ध नहीं है, लेकिन वह यह अलौकिक दृश्य निश्चित तौर से दिव्य लोक में बैठ करके, स्वर्ग में बैठ करके वो जरूर देख रहे होंगे और इस दृश्य को देख करके उनको लग रहा होगा कि मेरा धरती पर जाना सार्थक हो गया। यह बहुत बड़ी बात है। इस पूरे आंदोलन में मैं 30 अक्टूबर 90 आपको बता रहा हूं, जब उत्तर प्रदेश में श्री मुलायम सिंह यादव जी की अगुवाई में सरकार थी, कार सेवा की हमारे संतों ने घोषणा कर दी थी। देश भर के राम भक्त कार सेवक अयोध्या की ओर कूच कर चुके थे। मुलायम सिंह जी का उस समय बयान था कि अयोध्या में राम भक्त कार सेवक तो क्या, कोई परिंदा भी पर नहीं मार पाएगा। लेकिन उस चुनौती का सामना करते हुए भी हमारे पूज्य अशोक सिंघल जी बहुत बड़ी संख्या में कार सेवकों के साथ श्री ram lalla के जन्म स्थान पर पहुंच गए। उनको गंभीर चोटें आई थी, वो लहूलुहान थे, लेकिन किसी के अहंकार पूर्ण इस निर्णय का कैसे जवाब दिया जाता है, यह सीखा हम लोगों ने अपने अशोक जी से। और उसके बाद तो परिस्थितियां बदल गईं। उत्तर प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी की सरकार आ गई, आदरणीय कल्याण सिंह जी मुख्यमंत्री बन गए। और जब वह मुख्यमंत्री बन गए तो उनके मुख्यमंत्री बनने के बाद जब हमारे संतों ने फिर से कार सेवा का ऐलान किया तो 6 दिसंबर बानवे को मुख्यमंत्री की कुर्सी ram lalla के चरणों में चढ़ा दिया, लेकिन कार सेवकों को खरोंच भी नहीं आने दिया। मुलायम सिंह जी में और कल्याण सिंह जी में ये अंतर है, समाजवादी पार्टी में भारतीय जनता पार्टी में ये अंतर है, राम भक्त और रामद्रोही में ये अंतर है। इस अंतर को समझने की जरूरत है और इसके पक्ष में पूरा देश खड़ा हुआ। पूरे देश का जो समर्थन ram lalla के जन्मस्थान पर भव्य मंदिर निर्माण के लिए प्राप्त हुआ, वह सवा सवा रुपए श्री रामशिला पूजन के साथ, वह श्री रामचरण पादुका लेकर के हम लोग गांव-गांव में गए। हमारे हुतात्मा बलिदानी राम भक्तों की अस्थियां लेकर के गांव-गांव में हम लोग गए। हम राम पताका राम प्रसादम लेकर के घर-घर गए और पूरे देश को जगाने में जो मतलब मौका मिला, जिसमें मैं मानता हूं कि भगवान बजरंगबली जी स्वयं प्रकट होकर के राम जी का यह सब काम करा रहे थे। माध्यम कोई भी रहा हो, लेकिन उनका जो उत्साह था, उनका परिश्रम था, जो इस लड़ाई को लड़ करके विजय पताका फहराने का जो अवसर मिला, वह तो हनुमान जी की लीला थी। इसके अतिरिक्त मैं समझता हूं कि हम कहें कि हमने कुछ किया है, किसी और ने किया है, वो लीला भगवान श्री राम की कृपा से है।